अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to another video. और आज का दिन जो है वो शुरू हो रहा है नेल स्पा से। बस जी रोटियां हांडियाँ ही नहीं करनी चाहिए, अपना थोड़ा थोड़ा ख्याल भी रखना चाहिए। तो बहुत किचन में काम हो गया था, तो मैंने <laughs> सोचा आज मैं अपने हाथ पाँव जो है ना उनका कुछ करूँ, तो मैं मैनी पेडी कराने चली गई। तो बस वहाँ से वापस आया तो तैयार होना था। हम आज जा रहे हैं किसी की बर्थडे के ऊपर, तो गिफ्ट्स मैंने पहले ही मंगाए हुए थे। उनकी बेटी का फ़र्स्ट बर्थडे है, तो ये मुझे एक मैग्नेटिक राइटिंग बोर्ड मिला था, मैंने वो ऑर्डर कर दिया। और एक ये शेप सॉर्टिंग क्यूब बॉक्स था, मैंने वो ऑर्डर कर दिया। और गिफ्ट किसी के बच्चे के थे, पर एक्साइटेड मेरा अपना बच्चा हो रहा था। मेरी जो बेटी है वो साथ ही खड़ी हुई थी और उसको लग रहा था कि शायद उसको कुछ मिलने वाला है। तो जी मैंने इसको अच्छे से बस गिफ्ट रैप कर लिया। तो बचपन में कभी करते थे <laughs> किसी की बर्थडे दोस्त वगैरह की हुई, लेकिन अब तो काफ़ी टाइम हो गया। तो लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छे जो है मुझे लग रहा था कि पैक हो गए हैं। साथ मैंने एक बर्थडे कार्ड ले लिया और ये मेरे पास गिफ्ट बैग था, उसमें मैंने डाल दिया। तो जी हम पहुंच गए उनकी बर्थडे के ऊपर। माशाल्लाह बड़ा अच्छा उन्होंने अरेंजमेंट किया हुआ था। और क्योंकि आफ्टरनून का टाइम था, दो से चार तक की पार्टी थी, तो स्नैक्स थे, वेजिटेबल समोसा था, चप्पल कबाब सैंडविचेस थे, आलू टिक्की सैंडविचेस थे और ये चिकन रैप्स थे बड़े मज़े के। आ, मैंने नहीं खाए, ये मेरे हस्बैंड बता रहे थे मज़े के थोड़ा बच्चों के लिए पिज़्ज़ा। मैंने आपको बताया था कि यहाँ के बच्चे पिज़्ज़ा बहुत खाते हैं, तो हर जगह चीज़ पिज़्ज़ा तो होता ही है। और साथ में फेस पेंटिंग और ये आर्ट्स एंड क्राफ्ट के लिए एक टेबल सेट किराया हुआ था और साथ एक वो जो है बलून इन्फ्लेट करके बच्चों को दे रहे थे। तो मेरी बेटी जहाँ पे भी उसे फेस पेंटिंग मिल जाए कहती मैंने अपने फेस पे कुछ नहीं कराना, मुझे बस हाथ पे एक छोटा सा ना कुछ बनवा लें। तो उसने एक हाथ पे रेनबो बनवाई थी और एक पे ना हार्ट शेप बनवाई थी। तो बस छोटी छोटी ऐसी चीज़ें होती हैं और बच्चे खुश रहते हैं। तो ये देखें जी रात हो गई थी वापस आते तक, क्योंकि चार बजे सनसेट हो जाता है। और देखें कितनी ही प्यारी लाइट्स हैं। ऑब्वियसली हम क्रिसमस सेलिब्रेट तो नहीं करते, लेकिन ये वाला जो टाइम है ना, this time of the year, बहुत ही रौनक वाला होता है। हर तरफ लोग जो है ना बड़े ज़्यादा ही खुश मिजाज हुए होते हैं, लाइट्स होती हैं और बड़ा रंगीन अच्छा सा मौसम होता है। um, तो मुझे तो बड़ा पसंद है। स्टोर्स में भी ना बड़ी गहमा गहमी सी लगी होती है, जैसे हमारे यहाँ ईद और रमज़ान वगैरह ना। तो ये नेक्स्ट डे शुरू हो गया था। एक दिन में मेरे पास इतना कंटेंट नहीं होता कि मैं एक दिन की वीडियो बना के डाल दूँ, तीन चार दिन इकट्ठे होके ना एक वीडियो बना के लगा देती हूँ। तभी मैं बनाई थी Aloo gosht, उसमें मैंने मटन लिया है, बस गोट मीट था स्मॉल कट, उसमें मैंने प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर, लाल मिर्च, नमक, हल्दी, सूखा धनिया, ज़ीरा और ऑयल, ये सब कुछ डाल के ना मैंने इसमें रख दी। और इसमें जो आपको हरा हरा नज़र आ रहा है, ये मैंने जिस कटिंग बोर्ड पे काटा था ना प्याज, उस पर पहले मैंने धनिया काटा हुआ था, तो इसलिए थोड़ा सा हरा रंग भी बीच में आ गया। तो इसे अच्छे से भून लिया। जब भुनाई पे आ गया मैंने इसमें डाल दिए, एक आलू था, मैंने एक ही आलू डाला और पानी लगा दिया। तो I think जब Aloo gosht मैंने one of the first things जो मैंने अपनी मामा के घर में बनाई थी ना, वो Aloo gosht ही थी। मुझे याद है मेरी मामा शॉपिंग पे गई हुई थी और जो हमारे घर हाउस हेल्प थी ना वो खाना बना रही थी, मेरे बाबा उस दिन घर ही थे।
तो वो Aloo gosht बना रही थी। तो मैंने उसे बोला, मैं कहा तुम साइड पर हट जाओ, मुझे बताओ Aloo gosht कैसे बनाते हैं। मैं क्या क्लास एट्थ नाइन्थ में होंगी और मैंने Aloo gosht बनाया था, बड़ा अच्छा बन गया था। तो बस वो बनाते हुए ना याद आ गया। और तब रोटी भी नहीं बनानी आती थी, मैंने फिर भी बाबा को ना बड़ी अच्छी रोटी <laughs> बना के दी और मेरे बाबा ने बहुत मज़े से खा लिया था। तो Aloo gosht बन गया, साथ में Chicken buns बना रही थी। तो इसके लिए मैंने एक कप मैदा लिया है, उसमें एक टीस्पून यीस्ट है, एक टीस्पून नमक है और दो टीस्पून जो है मैंने चीनी डाली है। और उसको मैंने ऑलमोस्ट थ्री वन फोर्थ कप पानी के साथ ना वो गूंदा गया था, नीम गर्म पानी लिया था, उसी में मैंने दो चम्मच दो टेबल स्पून ऑयल डाला, इसको मैंने अच्छे से ना गूंद लिया था। पहले मैं सोच रही थी चिकन ब्रेड बनाऊँ, बनाने लगी तो मैंने सोचा नहीं, घर में क्या बच्चे भी आए हुए थे फ्रेंड के, तो मैंने सोचा कुछ बाइट साइज़ होना चाहिए, तो मैंने उसको छोटे छोटे बाइट साइज़ ब्रेड्स बना दी, जैसे कह लेंगे पॉकेट्स सॉर्ट ऑफ चीज़, और साथ मैंने बंस बना लिए। तो बस ये मैंने आटा अच्छे से गूंद लिया और उसके बाद मैं इसके टॉप के ऊपर ना ऑयल लगा कर और इसको मैं किसी गर्म जगह पे रखना होता है। अब यहाँ पे क्या गर्म जगह, तो मैंने क्लिंग फिल्म लगा के ना इसे माइक्रोवेव के अंदर रख दिया। तो इंस्टेंट यीस्ट थी तो आधे घंटे के अंदर तो ये अपने साइज़ के अंदर ना डबल हो गई थी। तो मुझे ना वैसे बेकिंग इतनी अच्छी आती नहीं है, लेकिन मैं फिर भी गुजारा कर लेती हूँ। तो उसकी मैं फिलिंग के लिए बना रही हूँ चिकन टिक्का फिलिंग है, तो मैंने चिकन ली है बोनलेस, उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल पैन में डाला, उसमें चिकन डाली, उसमें सोया सॉस, सिरका डाला और साथ में इसमें सिर्फ टिक्का मसाला डाल दूँगी और इसको अच्छे से सौटे कर लें। और इसमें मैंने ना थोड़ी सी डाली थी लाल शिमला मिर्च और थोड़ी सी कैबेज भी, और उसकी वीडियो पता नहीं किधर चली गई है, वो मुझे मिली नहीं। तो मैंने बस इस तरह इसकी स्टफिंग रेडी कर ली और देखिए आधे घंटे के बाद ना ब्रेड बड़ी अच्छी राइज़ हो गई थी, ऑलमोस्ट डबल हो गई थी। तो बस उसकी जो सारी एयर है आपने उसे निकाल लेना है और फिर अपनी डिज़ायर्ड शेप जो है बना लें। बड़ी ही मज़े की ब्रेड बनी थी और मेरे पास चिकन ब्रेड की ना बड़ी अच्छी अच्छी मेमोरीज़ हैं। तो जब मैं स्कूल में पढ़ती थी और कभी वीकेंड पे जैसे बाबा लेने आ गए ना, तो मैं, मेरा भाई, हम दोनों, मेरे दो भाई हैं माशाल्लाह से, तो हम स्कूल से जब बाबा वापस लेकर आते तो हमारे घर के रास्ते में एक बेकरी थी, केक्स एंड बेक्स। अगर कोई लाहौर से है या पंजाब वाली साइड से तो उन्हें पता होगा केक्स एंड बेक्स का। तो वहाँ रुक के बाबा कहते थे अच्छा चलो जो शॉपिंग करनी है ना कर लो। तो मुझे याद है मैं हमेशा चिकन ब्रेड, चिकन पैटीज़, ये दो चीज़ें तो डेफ़िनेटली मैं लेती थी। और वो इतनी बड़ी चिकन ब्रेड होती थी, मैं अकेली खा लेती थी। तो बस कैसे इंसान के ज़िंदगी के बड़े प्यारे लम्हात जो हमने पेरेंट्स के घर गुजारे होते हैं ना, बड़ी जल्दी गुजर जाते हैं। और उनकी कदर शायद उन उन उस टाइम पे उनके साथ रहते हुए नहीं होती, जब आप उनसे दूर आ जाते हैं ना तब माँ बाप का प्यार, उनकी कदर, उनका एहसास वो तो बस डबल ट्रिपल से भी ज़्यादा हो जाता है। और अब मैं सोचती हूँ कि अब मुझे वो वक्त वापस मिले ना कि मैं अपने पेरेंट्स से घर जाऊँ और उनके साथ रहूँ। तो बड़ी अच्छी फ़ीलिंग आती है। इंशाअल्लाह ताला खैरियत रखे, जल्दी पाकिस्तान जाएँ, मुलाकात होए। और जिस तरह मेरी मामा मुझे बचपन में प्यार से खाना खिलाती थी, अब दिल करता है कि उनके लिए मैं बना कर उन्हें खाना खिलाऊँ। कभी मैंने उनको ऐसा इस तरह हाथ से बना के खिलाया नहीं है, क्योंकि मैं शादी से पहले कोई ख़ास मेरा किचन में आना जाना होता नहीं था, लेकिन प्रॉपर फुल फ्लेज Cooking तो अभी शुरू की है। तो मैंने फ़ोन पे कहती हूँ कि मम्मा मैं आपको बिरयानी बना के खिलाऊँगी, कभी मैं आपको कौरमा बना के खिलाऊँगी। तो बस अल्लाह ताला हर तरफ खैरियत रखे, सबके माँ बाप हयात रहें, खुशियों से आप अपने पेरेंट्स को और अपने बहन भाइयों को मिलते रहें। तो बल्कि इस दफ़ा इंशाअल्लाह पाकिस्तान जाऊंगी तो अपने इन लॉज़ को भी खाना बना के खिलाऊंगी, उनको भी मैंने कभी नहीं खिलाया बिकॉज़ मैं पाकिस्तान रही नहीं हूँ शादी के बाद। ऑलमोस्ट हफ़्ता रही थी और फिर America आ गई। तो इंशाअल्लाह इस दफ़ा पेरेंट्स इन लॉ के साथ भी बहुत अच्छा टाइम गुजरेगा। तो बस ये मेरी चिकन ब्रेड्स और जो भी आप इसको नाम दे लें, मिनी चिकन ब्रेड्स मैंने बनाकर बंस और ब्रेड्स जो हैं उनको बेक किया था ऑलमोस्ट पच्चीस तीस मिनट थ्री सेवेंटी डिग्रीज़ पे। बड़े ही अच्छे, बड़े ही मज़ेदार जो है ना वो बन गए थे। बल्कि अब मैं सोच रही हूँ कि मैं जल्दी से ना किसी और दिन दोबारा भी बना लूँ। तो देखिए बड़ी ही अच्छी सॉफ्ट ब्रेड बनी थी, ऊपर से इतना अच्छा कलर आया था। ऑब्वियसली एग वॉश जब आप ऊपर कर देते हैं ना तो उसका कलर ज़्यादा अच्छा आता है। और इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी कलौंजी और सेसमी सीड्स भी डाले हैं। हम बल्कि मैं सोच रही थी इसके ऊपर थोड़ा सा सलांट्रो या पार्सली भी डाल देना तो कलर बड़ा अच्छा आ जाएगा। तो जी ये मैंने खाना लगा दिया, साथ फ्रेश रोटी, खीरा, प्याज, लीमू, काली मिर्च और नमक के साथ, chicken buns और साथ Aloo gosht सालन। इसके साथ पुलाव होता तो क्या ही बात थी, पुलाव पे Aloo gosht का तो कुछ अलग ही मज़ा होता है। तो जी ये व्लॉग में ही welcome back to another day, जो कि तीसरा दिन हो गया और हम ब्रेकफास्ट करने के लिए बाहर गए थे। ये हमारा one of the favourite breakfast spots हैं क्योंकि यहाँ पे आपके पास वेजिटेरियन ऑप्शंस जो है ना वो ज़्यादा अच्छी हैं। तो मैं तो ये मार्केट वेजी सैंडविच ऑर्डर करूँगी और मेरे husband eggs Benedict with smoked salmon वही ऑर्डर करते हैं। तो हम कोशिश करते हैं जब भी हमने नाश्ता करने आना हो ना हम इधर आ जाएँ। और किड्स मेन्यू में वो हाफ़, जैसे हाफ़ वॉफल दे देंगे या मिनी जो पैनकेक्स हैं वो दे देंगे। तो मैं कॉफ़ी पी रही थी और मेरे हस्बैंड जो है जूस पी रहे थे। ये मेरा सैंडविच आ गया, इसमें मोज़रेला, मशरूम, ज़ुकीनी और बेजल पेस्टो ये था। और ये मेरे हस्बैंड ग्रीन्स खा रहे हैं सुबह सुबह नाश्ते में। मैं तो इतना सैलड नहीं खा सकती, मैंने अपने लिए पोटैटोज़ ऑर्डर किए थे। तो जी बस मैंने बिल पे किया। और आज ना मौसम बहुत ही अच्छा था, काफ़ी ठंड थी बट धूप निकली हुई थी। और वैसे तो विंटर्स आ गए हैं लेकिन वो जो ऑटम वाली फील है ना कि बहुत ज़्यादा पत्ते गिरे हुए थे, तो जो बाहर का मौसम होता है ना इंसान के दिल के मौसम को वो अच्छा कर देता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स। तो बस आप जब, मैं तो जब भी थोड़ा लो फील कर रही हूँ या डाउन फील कर रही हूँ, बाहर मौसम अच्छा ना, वॉक के लिए बाहर निकल जाएँ तो आपकी एनर्जी जो है वो बड़ी बेहतर हो जाती है। और साथ ठंड हो, अपने लॉन में बैठे एक कप चाय पिएं तो क्या ही बात है। तो जी आज की वीडियो थी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आप अपना ख्याल रखें, हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।